हेलो फ्रेंज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मैं हूँ दिव्या शर्मा आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पुराने से पुरानी जायों यानि की पेग्मेंटेशन का सिर्फ एक इलाज ये इलाज बहुत ही जादा कारगार है अगर आप इसके सारे बेनिफिट्स ल बहुत जल्दी और बहुत एजिली तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप इसके सारे बेनिफिट्स ले सकें सबसे पहले बात करते हैं खीरे की जब पेग्मेंटेशन या फिर फेस पेस पोर्ट्स हो जाते हैं तो खीरे को रब करते हैं तो खीरे को रब करना एक अलग बात है कि हम अपनी स्किन को हेल्थी बनाने के लिए खीरे को रब कर रहे हैं या फिर कुछ लोग पटैटो यानि कि आलू को भी रब करते हैं ये सब चीजें बहुत नॉर्मल हैं शायद इन दोनों चीजों को यूज करके भी लोग लगाते हैं अपने फेस पर लेकिन इसके बेनिफिट बहुत कम होते हैं क्योंकि ये उतना अपना बेस्ट रिजल्ट नहीं दे पाते जितने की जरूरत होती है यहीं हम चाहते हैं हमारी पेग्मेंटेशन यानि की जाईया बहुत जल्दी खतम हो जाएं या फिर वो जड़ से खतम हो जाएं यानि दिखे ही नहीं तो ऐसा इन में नहीं है कि ये आलू और खीरा पेग्मेंटेशन को जड़ से खतम कर सकें तो इस के लिए सिर्फ एक ऐसा इलाज है जिसके त्रू हम पेंटेशन को जड़ से खतम कर सकते हैं वो है ऐलो वेरा हम ऐलो वेरा भी लोग लगाते हैं एलो वेरा जब लगाते हैं तो कुछ लोग अकेला ा इलो वेरे का यूज करते हैं इपने फेस पर तो कुछ pigmentation ऐसी होती है जिनमें अकेला aloe vera beneficial है यानि कि उनसे जाईया बिलकुल खतम हो जाती है लेकिन कुछ लोगों की जाईया बहुत पुरानी हो चुकी है या फिर कुछ लोगों की जाईया यानि pigmentation ऐसी है जो पुरानी नय होने के बाद भी इतनी dark है कि वो अकेले aloe vera का use करने से खतम नहीं होती इसलिए हमें एक ऐसा इलाज करना पड़ता है उसका जो बहुत कारगर हो और उसका effect बहुत बैटर हो तो इसके लिए हमें क्या चाहिए aloe vera प्लस neem नीम की पतियां हमें लेनी है और aloe vera लेना है एक चीज का ध्यान रखें कि आपको aloe vera gel का use करना है लेकिन आपको जो market से aloe vera मिलता है वो नहीं लेना इसकी leaves लेनी है और उसके उपर का उतार कर जो उसका wrapper होता है cover होता है उसको उतार कर उसमें से gel निकालना है जो market से मिल वो एलोवेरा यूज इसमें नहीं करना, अगर आप इसके सारे बेनिफिट्स लेना चाहते हैं, आप ये मालनी जीए कि जैसे कि आप तीन चमच अलोवेरा जल निकाल लिया आपने, और आप तीन चमच ही इसमें नीम की पतियों का पेस्ट लेंगे, अलग से आप इसे क्रश क कर सकते हैं, ये फिर मिक्सर में इसे ग्राइंड कर सकते हैं, तो आपने इक्वेल क्वेंटिटी में इसे ले लिया, और इसको आप साथ दिन तक अपने फ्रिज में स्टोर करके भी बड़े अराम से रख सकते हैं, इसका यूज कैसे करना है, अब ये जानते हैं, नीम की पत से अपने फेस पर लगाना है एक चीज का धियान रखें कि इसे अपने फेस पर रब नहीं करना बस लगा कर और सो जाना है यह अपना जो रिजल्ट वो दिखाता है यह दोनों चीजे मिलने के बाद जो अपना रिजल्ट दिखाएंगी वो बहुत ही बैटर होगा आपके या खीरा या हनी शहद वगारा लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह थी information pigmentation यानि की पुराने से पुरानी जाईयों को हटाने के लिए यह information आपको कैसी लगी प्लीज अपने comments के द्वारा ज़रूर बताईए मेरी वीडियो को like करें और अपने friends के साथ इसे share करें अग मिलते हैं एक और नहीं informative वीडियो के साथ तब तब के लिए stay healthy always be happy thank you for watching my video okay bye